प्रभू, महाबली हनुमान ने द्वापर युग में आपके अवतार का कुल कैसे निर्धारित किया था? उसी बालक श्रीकर के यदु कुल में मेरा जन्म हुआ इस पकार मेरे भक्त हनुमान ने मेरे आने की पूर ही मेरे अवतार का कुल निर्धारित कर लिया था मेरा वर्दान है तुम्हें, एक दिन तुम्हारे ही कुल में सुएम भगवान नारायन ही अफतार लेंगे और तुम्हारे कुल का गौरब बढ़ाएंगे यही नहीं, मेरी बाले अवस्ता की एक प्रमुक घटना की नीव भी अनुमान नहीं रखी भी हे बनसिधर, आपके भक्त हनुमान ने यदुकुल में आपके जन्म के मार्क को तो प्रशेस्ति किया, किन्तों वो घटना क्या थी, जिसकी नीव हनुमान ने रखी थी? हनुमान की लिलाएं सदैव अद्बुध ही रही है, मेरी बाले अवस्ता की वो मनोहारी घटना, गोकुल में ही घटित हुई थी? स्वामी, आपके गोकुल में घटित हुई बाले अवस्ता की तो अनेको मनोहारी लिलाएं है, किन्तों हनुमान के सयोग से कौन सी वो लिला थी? जग प्रसिद है वो लिला, आप सबको भी स्मरण होगा, जब गोकुल में मैंने प्रकृति पूजा के प्रतीक रूप में गोवर्धन परवत की पूजा करवाई थी, जिससे देव, राज, इंद्र, कूपित को उठे थे, उन्होंने मूसलाधार वर्षा आरंब करवा दी उस इना आशकारी वर्षा से ब्रिजवासियों को बचाने के लिए मैंने गोवर्धन परवत को उठा लिया था सुना है आपने उस विशाल परवत को अपनी कनिष्ट उंगली पर उठा लिया था जिसे देखकर देवराज इंद्र भी कमपित हो उठे थे किन्तु प्राणवलब आपके उस महा पराक्रम में हनुमान की भी लीला थी क्या था मित्रविंदा उस लीला के पार्शव में हनुमान का ही एक वचन था जो त्रेता युग में हनुमान ने गोवर्धन परवत को राम सेतु निर्मान के लिए ले जाते समय दिया था मैं आपको वचन देता हूँ कि प्रभु स्वयम आपका स्पर्श करेंगे परवत राज गोवर्धन तद पस्चात ही आपको सेतु का भाग बनाया जाएगा तो क्या गोवर्धन परवत पूर्वकाल में किसी अन्या स्थान पर स्थित्था क्या हाँ प्रिये मित्रविंदा सेतु निर्मान हेतु सभी वानरादी दूर दूर से शिलाएं लेकर आये थे हनुमान भी सुदूर उत्तर इशा की ओरजा पहुंचे जहां गोवर्धन परवत पूर्विंदा वचन देने के पश्चाद जब हनुमान गोवर्धन परवत को अपनी हतेली पर रखकर ला रहे थे तो उन्हें वहां पहुंचने के पूर्वी सेतु निर्मान पूर्ण होने के संकेत मिल गए थे अतर उन्हें गोवर्धन परवत को मार्ग में ब्रिज भूमी में ही उतारना पड़ा क्योंकि श्री राम ने सबको निर्देश दे रखा था इस सेतु का निर्मान होते ही जो जहां है वो उन शिलाओं को वहीं छोड़ दे इसका तात्परी तो यह हुआ कि गोवर्धन परवत को ब्रिज भूमे में हनुमान नहीं सापत किया था हाँ सत्यभामा त्रेता युग में अपने भक्त हनुमान को दिये हुए वचन को आपने स्मरन रखा स्वाम और उस वचन का निर्वाहन आपने दुआ पर युग में किया श्रेश्ट भक्त के हर वचन हर कृत्य से भगवान को जुड़े रहना होता है प्रिये इसलिए ना तो मैं उनको दिया हुआ वचन भुला और ना ही अनुमान भुले और जब मैंने गोवर्धन परवत को उठाया तो हनुमान स्वयम भी उस लीला के साक्षी बने प्रिश्न नारायन वासुदेवा इंद्र के कोप से व्रच को बचाया एक रिश्न नारायन वासुदेवा उतना मारी प्रिणा सुदो मारा पालपन ने ही ये पराक्रम देखाया मातट के सक्वरच का उर्धी चूराया एक रिश्न नारायन वासुदेवा दत्वचन भगवान ने भाया स्पर्ष हरी परवद को दिलाया धन्य प्रभुराम जैज कनहया एक रिश्न नारायन वासुदेवा ये महाबक्त हनुमान आपके दिये हुए वचन के कारणी आज मुझे प्रभु के उतार के रूप में प्रभु श्रिटिष्ट के स्पर्ष का इवम उनकी सेवा करने का स्वभाद्य प्राप हुआ है आपको कोटी कोटी धन्यवाद हनुमान जी ये आपका ही नहीं मेरा भी सौभाग्य है परवत श्रेष्ट गोवधन जो प्रभु ने अपने तुछ सेवक हनुमान के वचन का मान रखा ये जगत आपको प्रभु के इस उत्तम सेवा के लिए सदियों तक पूझता रहेगा प्रभु श्री कृष्ट आपने मेरे दिये हुए वचन को तो निभा दिया अब मेरी एक तुछ इच्छा और पूर्ण कर दीजिए वर्षों से ये नेत्र आपके श्री राम रूप के दर्शन के लिए तरस रहे हैं प्रभु मुझे मेरे आराध्य श्री राम के रूप में तर्शन दीजिए मेरे प्रभु मेरे श्री राम मेरे भोले भाले भक्त हनुमान ने निरंतर साथ दिवस्तक जब तक मैं गुवर्धन परवत को उठाए रहा तब तक हनुमान मूसलाधार वर्षा में ही वहीं इस्थित रहकर मुझे भक्ती पूर्वक निहारते रहे इतना ही नहीं द्वापर युग में भी हनुमान धर्म संस्थापन एवं भक्तों की सहायता आदी कार्य सतत करते रहे महाभारत युद्ध के विजेताओं को भी युद्ध के पूर्व, योग्य एवं माधिक शक्तिशाली बनाने वाले हनुमान ही थे जब कभी उन्हें शक्ति के अंकार ने खेरा तो उन्हें उचित मार्ग हनुमान नहीं दिखाया महाभारत के विजेता अर्थात पांडव पंधू हाँ प्रिये मेरे पुफेरे भाई पांडव उनी के विशे में कह रहा हूं मैं सर्व प्रथम हनुमान की दर्शन देव राज इंद्र के अंच अर्जुन को होए थे जिनके समान धनुदर तंसार में ना कोई अन्य हुआ और ना ही होगा वो अर्जुन जो सब्वे साची है अचूक लक्ष बेदन मात्र लक्ष पर ही जिनकी द्रिष्टी केंद्रित रहती है शब्द भेदी बान चलाने में सिद्ध हस्त हैं जो महा योद्धा अर्जुन को देवेश्वर शिवजी ने पशुपतास्त्र प्रदान किया था महा भारत युद्ध के पूर ही अर्जुन को अपनी आद्वित्य धनुर्विद्या के कारण दंभ ने घेर लिया था शक्ति के साथ यदि दंभ भी आ जाए तो योद्धा के लिए पतन के द्वार खुल जाते हैं अता अर्जुन के दंभ को चूर करने के लिए हनुमान को ही सामने आना पड़ा था तो क्या हनुमान अर्जुन जैसे महायोद्धा के दंभु को तोड़ पाए ये विशाल सागर उसकी उताल तरंगे प्रकृति का इतना सुन्दर रूप रामेश्वरम का ये संपूर्ण क्षेत्र बड़ा ही मनुहारी है एक बार अर्जुन देश ब्रह्मन करते हुए रामेश्रम तीर्थ पहुंच गए थे संजोक से हनुमान भी वहाँ उपस्तित थे अर्जुन के हाव भाव से हनुमान ने भाव लिया था कि अर्जुन को अपनी धनुर विद्या के कारण अभी मान हो गया अच्छा तो ये है श्री राम का सेतू जिसे उन्होंने वानरों की सहायता से बनवाया था किन्तु श्री राम तो बड़े धनुर धारी थे फिर उन्होंने सहस्त्रों वानरों को इतना कष्ट क्यों दिया यदि मैं होता तो कुछी खणों में अपने बानों से एक सुद्रण सेतू का निर्मान करता अर्जुन जैसे योधा की वानी में ऐसा अभिमान? योधा तो तभी विजेता होता है जब शक्ति के साथ-साथ उसके वेवहार में विनम्रता हो अन्यथा दंब उसे पतन के अंधकार में धाकेल देता है अर्जुन को भविश्य में प्रभु श्री क्रिश्न के साथ मिलकर धर्म की स्थापना के लिए कारे करना है इसके लिए इन्हें दंब के विकार से मुक्त करना ही होगा अब ये वानर कहां से आ गया मेरे मार्क को अवरुद्ध करने क्षमा करें आप तो बड़े योधा प्रतीत हो रहे हैं जो आपने अभी कहा क्या वो सत्य है मैंने तुमने क्या सुना मेरे मुक्त से आप अभी कह रहे थे न कि आप अपने बड़ों से सेतू बना देते हैं हाँ ऐसा कर सकता हूँ मैं नहीं नहीं मुझे विश्वास नहीं है कि आप ऐसा कर पाएंगे हाँ पांडुपुत्र धनूर्धारी अर्जुन ही कदाचित ऐसा कर सकते हैं वो महा योधा हैं सर्वश्रेष्ट धनूर्धर हैं वो मैं ही सर्वश्रेष्ट धनूर्धर अर्जुन हूँ आप आप अर्जुन हैं पांच पांडुवों में से एक अरे वाह मैं तो धन्य हो गया जो मुझे इस योग के महान धनुर्धर अर्जुन के दर्शन हो गये जिनके अद्भुत पराक्रम और अचुक लक्ष भेदन की कथाएं अभी तक सुनी ही थी मैंने वो कथाएं सत्य हैं किन्तु तुम कौन हो अद्भुत वानर अपना परीचे दो मैं मेरा परीचे पांडु कुमार मैं तो एक मात्र साधारन सा वानर हूँ वो तो प्रभुश्री राम का सेतु है यहां तो कभी कभी चला आता हूँ हम वानरों की स्मृतिया जुड़ी है ना इससे इसलिए हाँ वो तो है किन्तु आपने सत्य कहा आप तो अपने बानों से ही सेतु का निर्मान कर देते किन्तु किन्तु क्या क्या तुम्हे कोई संदे है मेरी धनुर विद्या पर नहीं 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 आप तो रामेश्वर महादेव के दर्शन हे तु जा रहे थे ना आप जाईए किन्तु किन्तु ना ना कुछ नहीं अरे मेरा क्या है मैं तो वानर बुद्धी हुँ ना कुछ भी सोचने लगता हूँ किन्तु बात तो मन में आही जाती है ना बात क्या है वानर ये बार बार किन्तु परन्तु बता कुछ नहीं रहे क्या बात है वो क्या है न, आप तो महान धनुर्धर अर्जुन हैं, जिनके पराकरम पर संदेह करने वाला तो मूर्ख ही होगा, किन्तु मैं मूर बुद्धी वानर, मेरे मन में तुम्हे कोई आशंका है तो कह दो वानर, आशंका, वैसे सत्य है कि आप सर्वश्रेश्ट धनुर्धर अर् यह होता? अच्छा, तो मेरे सरसंचालन पर संदेह है तुम्हें। मेरे बानों में ऐसी शक्ति है कि उनसे बनाया हुआ सेतु सहस्त्रवानरों का भार सहने की क्षमता वाला होता है या फिर नहीं। इसी सागर तट पर। नहीं, नहीं, किन्तु, अच्छा, उच्छित है, मन तो बड़ा ही जिग्यासू होता है न। अब आप जैसे महायोध्धा के शर्संचालन को देखने का लोब कैसे संवरण कर सकता हूँ मैं। क्या सत्य में ही आप कर पाएंगे ऐसा? हाँ, हाँ, देखो, अभी कुछी क्षणों में मैं तुम्हारे नेत्रों के समक्षी इस सागर तट पर अपने बानों से एक सुद्रिड सेतु का निर्मान करूँगा। मैं तुम्हारे नेत्रों के समक्षी इस सागर तट पर अपने बानों से एक सुद्रिड सेतु का निर्मान करूँगा। अभिमान मस्दिश्क का ऐसा विकार है जो नेत्र होते हुए भी मनुष्य की देखने की शक्ती को विक्रित कर देता है। उसे दिखाई नहीं देता कि उसे चुनौती देने वाला कौन है। वो स्वयम को सर्व पर ही समझने लगता है। भगवान के समकक्ष मानने लगता है स्वयम को। सत्य कहा द्वारी कधीश, फिर अर्जुन जैसे महायोधा, सर्वश्रेष्ट, धनोधर के अभिमान को कैसे तोड़ा हनुमानने। सर्व प्रथम देखना तो ये है कि अर्जुन बानों से सेतु का निर्मान कर भी पाय या नहीं। ये सत्य है कि अर्जुन को घमंड ने घेर लिया था। किन्तु थनुर विद्या में कुशल अर्जुन को याद था कि बानों को अपनी इच्छा अनुसार कैसे चलाया जाता है। अर्जुन जी मेरे उत्सुकता बढ़ते ही जा रही है। आप शिगर चलाये ना बान। मात्र एक ही बान। अर्जुन जी एक एक बान करके सेतू बनाने में तो कई मास लग जाएंगे। अर्जुन जी अद्वित्य आपने जो कहा था वो कर दिखाया अनुपम है आपकी धनुरुविद्या संसार में आपके समान कोई और धनुरधारी हो ही नहीं सकता मैं तो धन्य हो गया ऐसी धनुरुविद्या देखकर नहीं ऐसे नहीं सुद्रण कहा था ना तुमने अब यदि तुम में शक्ती है तो जाओ इस सेतु को हिला कर दिखाओ नहीं नहीं इतना अदभुद सेतु बनाया है आपने कहीं तूट न जाए कुछ नहीं होगा इस सेतु को तुम जाओ प्रयास करो इसे हिलाने का ठीक है आप कहते हैं तो मैं प्रयास करके देख लेता हूँ केवल हिलाओ ही नहीं मन भरकर उचल कूद भी कर लो इस से तू पर मेरे बाणों का बना हुआ ये से तू बिलकुल नहीं हिलेगा अश्यर है ऐसा कैसे हो गया मेरे बाणों से बना हुआ से तू इस बानर के इस पर्ष से बिखर कैसे गया ये गाथा है धर्म के सम्मान की सब सुधि जन देखे लीला श्री हनुमान की आत्मविश्वास होना अच्छी बात है किन्तु अत्मविश्वास व्यक्ति को उसकी परिक्षा में असफल भी करा सकती है